हेलो एवरीवन, आज सीएमए इंस्टीट्यूट ने जस्ट एक अनाउंसमेंट, एक नोटिफिकेशन इशू किया है फॉर दिसंबर 2020 एग्जाम। आ, वो नोटिफिकेशन में क्या लिखा हुआ है कि जो दिसंबर 2020 एग्जाम होने वाला है CMA inter and CMA final का, आ, वो दोनों ऑनलाइन मोड में होगा। सुपर इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। आ, फाउंडेशन एग्जाम एनीवेज ऑनलाइन मोड में हो ही रहा था और वो ऑनलाइन मोड में होने वाला था। इंटर और फाइनल दोनों ऑनलाइन मोड में होने वाला है। ये नोटिफिकेशन आप लोग स्क्रीन के सामने है। अब अगर आप लोग यहाँ पे देखो तो जो सिंस जून में एग्जाम नहीं हुआ था सीएमए इंटर फाइनल का, तो जून एग्जाम एंड दिसंबर 20 का एग्जाम दोनों मर्ज होके एक साथ दिसंबर में एग्जाम जो होने वाला था वो ऑनलाइन मोड में होगा। अब ऑनलाइन मोड में सीएमए इंस्टीट्यूट ने दो ऑप्शन दिया है। पहला ऑप्शन दिया है आइदर सेंटर बेस्ड ऑनलाइन या रहेगा होम बेस्ड ऑनलाइन। यानी एक ऑप्शन रहेगा आप लोग घर से ऑनलाइन एग्जाम दे सकते हैं, या दूसरा ऑप्शन रहेगा आप लोग सेंटर जाए और वहाँ जाके ऑनलाइन एग्जाम दे सकते हैं। अब ऑनलाइन एग्जाम तो बस बोल दिया कि ऑनलाइन एग्जाम होगा, पर जो एग्जाम का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न है उसके बारे में अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। अगर आप लोग यहाँ पे देखो और आगे लिखा हुआ है क्लियर कट कि एग्जाम का जो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न रहेगा, आ, उससे रिलेटेड जो नोटिफिकेशन है या जो इंस्ट्रक्शन है या जो भी और बाकी इंफॉर्मेशन रहेगा वो in due course of time provide किया जाएगा। अब वो ड्यू कोर्स ऑफ टाइम हम लोग, अ, उम्मीद कर रहे हैं बहुत जल्द होना चाहिए, hopefully within 1 to 2 days. जितना जल्दी आए उतना अच्छा हम लोग के लिए रहेगा प्रिपेयर करना। अब देखो चीज ऐसा है ना कि ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है, अब किस पैटर्न में हो रहा है उसका श्योरिटी नहीं है, तो अभी ना ज्यादा स्पेकुलेट करना सही नहीं रहेगा। अब बहुत लोग का जैसे मेरे पास मैसेज आ रहा था कि क्या भैया पूरा का पूरा एमसीक्यू बेस्ड हो जाएगा या फिर, अ, एग्जाम क्वेश्चन पेपर मिलेगा हम लोग, अ, सोल्यूशन करके स्कैन करके देंगे, अ, या फिर हम लोग को कंप्यूटर में टाइप करना पड़ेगा। अभी कोई भी श्योरिटी नहीं है, इसीलिए स्पेकुलेट करना गलत रहेगा। पर जो भी मोड रहेगा चिंता मत करना, हम लोग पूरा पूरी उस तरीके से प्रिपेयर करेंगे। आ, मेरे को पता है टाइम 2 महीना है और घबराने का नहीं है, 2 महीना एक अच्छा खासा सफिशिएंट टाइम है जो हम लोग आराम से, देखो ऐसा नहीं है कुछ नया सिलेबस में आ रहा है, पढ़ने का पैटर्न या जो आंसर लिखने का पैटर्न है वो शायद थोड़ा चेंज हो सकता है, शायद थोड़ा चेंज हो सकता है। अब एक सिंपल एग्जांपल ले अगर पेपर 8 और पेपर 10 का, तो देखो ऑलरेडी हम लोग का 20 मार्क पेपर 8 में और 25 मार्क पेपर 10 के अंदर में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहता था, आज जिसके लिए हमने 6 वीडियो, जिसके लिए मैंने 6 वीडियो बनाकर यूट्यूब चैनल में डाला था, आप लोग चाहो तो चेक कर सकते हो। सीएमए का एक अलग प्लेलिस्ट क्रिएट किया था जिसमें हम लोग 6 वीडियो में सिर्फ वही डिस्कस किए थे। अगर मान लो और थोड़ा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बढ़ता है तो हम लोग डेफिनेटली और प्रैक्टिस करेंगे, तो ऐसा नहीं है कुछ नया कंसेप्ट आ जाएगा, बस जो एक लंबा चौड़ा क्वेश्चन करने का पैटर्न था वो शायद थोड़ा और छोटा तरीका हो जाए। अगर मान लो वैसा आया तो, अगर मान लो सब्जेक्टिव रहा तो कोई टेंशन वाला बात नहीं है, एनीवेज हमारा वैसा किया हुआ था। तो अभी वो सब स्पेक्यूलेट करना कि एग्जाम में क्या आने वाला है क्या नहीं आने वाला है, उसको लेके अभी दिमाग मत लगाओ। आप लोग जैसे पढ़ रहे हैं पढ़ते चलो।
जैसे ही अगला नोटिफिकेशन आएगा, अगर मान लो कोई तरीका का बदलाव हम लोग को करना पड़ा तो आप लोग टेंशन मत लेना, हंड्रेड परसेंट किया जाएगा, ये फर्स्ट प्रायोरिटी बेसिस पे किया जाएगा। तो ये एकदम सिंपल बात, एग्जाम तो होगा, कोई डाउट ही नहीं है, ऑनलाइन मोड में होगा, कोई डाउट नहीं है, आइदर घर या सेंटर में जाके होगा। वो एनीवेज यहाँ पे बोला है कि ऑप्शन सिलेक्शन करना है, जिसका ये लोग बताएगा, गाइडलाइंस देख देंगे आ, किस तरीका से रहेगा। खाली एक बात है कि एग्जाम का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न क्या रहेगा, वो जैसे ही वो लोग अनाउंस करते हैं, साथ साथ में हम लोग भी अपना जो फ्यूचर कोर्स में जो अब स्ट्रैटेजी रहेगा वो हम लोग जरूर डिस्कस करेंगे। और एक बात एकदम दिमाग में रखना, ये जो टेंशन है ये सिर्फ आपका टेंशन नहीं है, इक्वली हम लोग साथ साथ में एग्जाम के दिन तक किस तरीके से करना है उसको पूरा प्रोसीड करेंगे। तो अभी घबराने का नहीं है, ज्यादा कंफ्यूजन का कुछ नहीं है, ज्यादा कियोस मत क्रिएट करो अपने माइंड में, क्योंकि इंस्टीट्यूट भी सोच समझ के फैसला लेगा आ, किस तरीका से करना चाहिए, और जो भी फैसला लेगा हम लोग एग्जैक्ट उस तरीका से इंप्लीमेंट करेंगे हमारे दोनों पेपर में, पेपर एट, पेपर टेन, और I am sure है बाकी टीचर्स भी अपने अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में करेंगे। तो अभी कोई चाप वाला बात नहीं है, टेंशन मत लो, बस जैसे पढ़ रहा है पढ़ते चलो, क्योंकि सिलेबस में कुछ एक्स्ट्रा नहीं आ रहा है, कुछ जा नहीं रहा है, सिलेबस वही है। हो सकता है आंसर लिखने का तरीका में शायद थोड़ा बदलाव आए, वो हम लोग एनीवेज अडेप्ट कर लेंगे। चलो बस ये मेरे को इतना सही बात बोलना था। अब जैसे ही अगला अनाउंसमेंट आता है हम वापस से आप लोगों के साथ शेयर करेंगे आगे का स्ट्रैटेजी हमारा क्या होना चाहिए। Thank you, bye.